Good evening my dear friends, I hope that you all are doing good और आप सब बहुत अच्छे से प्रिपेयर हो रहे होंगे अपने एसबीआई क्लर्क मेंस के लिए। आज आपका एसबीआई पीओ मेंस खत्म हो चुका है, राइट। तो आज हम सब पार्ट सोलह पे बात करने वाले हैं और बीस बेस्ट एमसीक्यू हम लोगों का होगा और ये एमसीक्यू इंटायरली बैंकिंग सेक्टर से रिलेटेड है और कल आपके एग्जाम में बहुत आपको हेल्प करने वाला है, राइट। देखिए आज का जो बैंकिंग टर्मिनोलॉजी है वो कहीं ना कहीं बहुत बेसिक से मैंने लिया और आपको काफी हेल्प करेगा। तो मुझे एक और बात आप लोगों से जानना है, क्या ये सीरीज आप लोगों को हेल्प कर रहा है, क्या इसे मैं कैरी ऑन करूं या फिर पार्ट सिक्सटीन तक इसे रहने दूं, right. So I am Kumar Supraveen and warmly welcome to all of you to this K S Educational Hub. Move करते हैं आगे। देखिए मैं सभी का पीडीएफ आपको फेसबुक के पेज पर या फिर Telegram पे प्रोवाइड कर देता हूं। सभी का पीडीएफ अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो बिल्कुल इसे फॉलो कीजिए और रेगुलर अपडेट्स के लिए भी आप जुड़ सकते हैं, राइट। तो फेसबुक का लिंक और आपको Telegram का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में भी दे रखा है। आगे बढ़ते हैं। पहला मैंने प्रॉब्लम रखा है हवाला ट्रांजैक्शन पे, राइट। क्या है आखिर हवाला transaction? In India are prohibited under the provision of which of the following act, ठीक है। पहले जानते हैं कि हवाला ट्रांजैक्शन आखिर होता क्या है। हवाला ट्रांजैक्शन आप बोल सकते हैं कि एक ऑल्टरनेटिव सोर्स होता है, क्या चीज के लिए? रेमिटेंस के लिए, मतलब ट्रांजैक्शन के लिए, मनी ट्रांजैक्शन। और विशेष कर यह क्या चीज के लिए होता है? टेररिस्ट को फंड प्रोवाइड करने के लिए, इलीगल एक्टिविटीज, समथिंग लाइक आप बोल सकते हो कि ड्रग ट्रैफिकिंग, ठीक है। तो इन सभी के पर्पस के लिए हवाला ट्रांजैक्शन का यूज होता है। मतलब एक ऐसा सोर्स, एक ऐसा ऑल्टरनेटिव जिसके थ्रू पैसे का रेमिटेंस हो सकता है और वो भी गलत एक्टिविटी के लिए, that is known as the hawala transaction. एक रफ आइडिया मैंने दे दिया क्या है आखिर हवाला ट्रांजैक्शन। अब देखिए ये पूछा गया कि आपसे कौन सा इंडिया में जो प्रोहिबिट किया गया वो कौन सा प्रोविजन, कौन सा एक्ट के अंदर है, ठीक है। तो ये आपका फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट के अंदर बात किया जाता है, ठीक है। अब देखिए मैंने डिटेल में आपके लिए यहां दे रखा है फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट। अब देखिए एक और बात आपको यहां पर जब पूछा जाएगा, ठीक है, This network is being used extensively across the globe to circulate the black money and to provide fund for terrorism, drug, drug trafficking and other illegal activities, right? अब देखिए जो टर्म आपका यहां से है FEMA in India, FEMA Foreign Exchange Management Act two thousand, ये एक्ट क्या है आपका टू थाउजेंड का एक्ट है, ठीक है। दूसरा P M L A Prevention of the Money Laundering Act two thousand two, दो टर्म आपको यहां से पता चला, पहला फेमा। अभी आपको पूछा जा सकता है कि जैसे नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट कब आया था या कौन से एक्ट के अंदर आपका आता है, ठीक है। उसी तरीके से आपका पूछा जा सकता है कि फेमा कौन से एक्ट के अंदर आता है, तो टू थाउजेंड। क्वेश्चन ऐसे अराइज होगा आपका। Prevention of the money laundering act P M L A आपका कौन से एक्ट के अंदर आता है, तो एक्ट टू थाउजेंड टू। तो ये दो मेजर एक्ट आपका, ये दो मेजर है आपका लेजिस्लेशन है हमारे कंट्री में जिसके अंदर हवाला ट्रांजैक्शन को प्रोहिबिशन किया जाता है, राइट। तो इसके आपके दो आंसर होंगे। अगर आपको दोनों आंसर दिखता है तो दोनों आपको करना है, अगर कोई एक दिख रहा है तो आपको उसके अकॉर्डिंग चूज करना होगा, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए आपके सामने दूसरा क्वेश्चन है कि which of the following refers to an account that a bank hold in a foreign currency in other bank. ठीक है, तो ऐसे अकाउंट को हम लोग क्या बोलते हैं, नॉस्ट्रो अकाउंट बोलते हैं। अब देखिए इसके बारे में डेप्थ में मैं बता दूं आपको। जब देखिए इंटर बैंक ट्रांसफर किया जाता है या इंटर बैंक ट्रांजैक्शन होता है फॉरेन एक्सचेंज को लेकर, तो हम लोगों को क्या करना पड़ता है कि एक सेंटर से दूसरे सेंटर, एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट, या फिर आप बोल सकते हो डायरेक्टली एक कंट्री से दूसरे कंट्री, वो भी दूसरे करेंसी में डील करना पड़ता है। तो ऐसे सिचुएशन में बैंक को तीन तरह के अकाउंट को खोलना पड़ता है। एक आपका नॉस्ट्रो होता है, दूसरा आपका वॉस्ट्रो होता है और थर्ड आपका लॉरो होता है। ठीक है, नॉस्ट्रो का मतलब होता है आपका आर, ठीक है, और अगर आप देखें वॉस्ट्रो, वॉस्ट्रो का मतलब होता है आपका योर और लॉरो का मतलब होता है देयर. ठीक है, तो अब मैं इन तीनों के बारे में आपको डिटेल में बताता हूं। ये तो समझ गए आप क्यों ये तीनों अकाउंट खोला जाता है, राइट। अब देखिए नॉस्ट्रो अकाउंट क्या होता है, मैंने यहां पर आपको आंसर दिया नॉस्ट्रो। नॉस्ट्रो अकाउंट हुआ होता है, सपोज केनरा बैंक आपका एक अकाउंट खोलना चाहती है, वो दूसरे करेंसी से डील करना चाहती है, तो वो क्या करेगी, दूसरे कंट्री में, इंडिया को छोड़कर दूसरे कंट्री के ब्रांच में जाकर अपना अकाउंट खोलेगी। तो ऑब्वियस सी बात है कि जब वो दूसरे कंट्री के ब्रांच में खोलेगी तो उसी करेंसी, उस जगह के डोमिनेटेड करेंसी से, जो वहां करेंसी चल रहा होगा उस करेंसी से डील करना होगा और उसी करेंसी में उसका अकाउंट खुलेगा। तो ऐसे ही अकाउंट को आप क्या बोलेंगे कि नॉस्ट्रो अकाउंट। मतलब एक कंट्री उस कंट्री में नहीं किसी दूसरे कंट्री में जाकर उस कंट्री के बैंक ब्रांच में अकाउंट अपना खोलती है। क्या चीज के लिए, करेंसी को डील करने के लिए या रेमिटेंस के लिए, ट्रांजैक्शन के लिए। तो ऐसे अकाउंट को आप नॉस्ट्रो अकाउंट बोलेंगे। ठीक है, ये था आपका नॉस्ट्रो का डेफिनेशन। मैंने बता दिया कि केनरा बैंक दूसरे बैंक में, सपोज यू एस में जाकर कोई एक बैंक में अपना अकाउंट खोल रही है, तो वैसे अकाउंट को आप क्या बोलेंगे, नॉस्ट्रो अकाउंट। एक रफ भाषा मैंने बताया आपको। आगे देखिए, ये मैंने डेफिनेशन दे रखा है नॉस्ट्रो से रिलेटेड, कहना वही चाह रहा है ये, राइट। नेक्स्ट देखिए क्या बोला गया कि local currency account maintained by a local bank for a foreign correspondent bank is termed as dash. ये आपका क्या होता है, वॉस्ट्रो अकाउंट होता है।
अब वॉस्ट्रो अकाउंट क्या होता है? ठीक रिवर्स, मतलब कोई एक फॉरेन आपका बैंक है, ठीक है, फॉरेन की बैंक अगर इंडिया में आकर डील करना चाहती है तो वो क्या करेगी, फॉरेन बैंक आकर इंडिया में किसी एक बैंक में, सपोज इंडियन बैंक में आकर वो अपना अकाउंट खोलती है, ठीक है, करेंसी को क्या, करेंसी ट्रांजैक्शन के लिए, तो वैसे अकाउंट को आप क्या बोलेंगे, वॉस्ट्रो अकाउंट बोलेंगे। मतलब एक फॉरेन बैंक दूसरे कंट्री में, आपके कंट्री में आकर अपना ब्रांच में, आपके ब्रांच में अगर वो अकाउंट खोल रही है तो ऐसे कंडीशन को आप क्या बोलेंगे, वॉस्ट्रो अकाउंट बोलेंगे। मतलब वॉस्ट्रो का मैंने मतलब बताया योर्स, आपका खाता हमारे बैंक में रहेगा, ठीक है। और नॉस्ट्रो का मैंने क्या बताया कि आवर, ठीक है, मतलब हमारा खाता आपके पास रहेगा, ठीक है। तो ये दो मैंने रफ लैंग्वेज में बता दिया कि वॉस्ट्रो और नॉस्ट्रो क्या होता है। आगे बढ़ते हैं। देखिए मैंने यहां पर थर्ड जो आपके लिए रखा है is a current account maintained by one domestic bank on the behalf of other domestic bank in the foreign bank in foreign currency is known as the, ये आपका क्या होता है, लॉरो बैंक। लॉरो का मैंने एक साफ साफ मतलब बताया हिंदी में देयर, ठीक है, मतलब समझ लीजिए कि आपका एस बी आई बैंक, ठीक है, यह यू एस में जाकर के किसी बैंक में अकाउंट खोलती है और वहीं पर एक केनरा बैंक ले लीजिए, यह एस बी आई हो गया और यह केनरा हो गया, ठीक है, यह केनरा हो गया। यह क्या हो रही है, फॉरेन में जाकर के अकाउंट खोली तो ये नॉस्ट्रो हो गया और इसके लिए भी यह नॉस्ट्रो हो गया, राइट, केनरा के लिए भी यह नॉस्ट्रो हो गया। लेकिन अब क्या हो रहा है, बोला जा रहा है कि एस बी आई बोल रही है इस बैंक को कि आप जो है ट्रांजैक्शन मुझे कुछ अमाउंट करना है, वो ट्रांजैक्शन अमाउंट मैं आपको भेजता हूं और आप उसको केनरा बैंक के अकाउंट में भेज दो, राइट। क्यों? क्योंकि करेंसी का मैटर है, एस बी आई करेंसी में तो उसको डायरेक्ट नहीं भेज सकती है, करेंसी के लिए इस बैंक को पकड़ी हुई है, समझिएगा इस बात को। और ये बैंक क्या कर रहा है, इसको इस करेंसी में भेज रहा है पैसे। तो ऐसे में सिचुएशन में क्या बोलेंगे हम लोग, लॉरो अकाउंट। एक रफ भाषा मैंने आइडिया दे दिया आपको, अगर आप देखना चाहें तो मतलब एक bank, one bank telling to other bank to transfer money to the account of a third bank. एक बैंक दूसरे बैंक को बोल रही है कि आप किसी तीसरे बैंक में पैसे को डाल दो, that is known as the loro account. तो मैंने एक रफ आइडिया दे दिया। अब मैं कहना ये चाह रहा था, देखिए यहां से क्या क्या पॉइंट निकल कर आएगा। पहला, ये आपका नॉस्ट्रो, वॉस्ट्रो और लॉरो तीनों का तीनों करंट अकाउंट होता है, ठीक है, ये चीज दिमाग में रखना है। एक और पॉइंट यहां पर से आपका निकलेगा कि आखिर इन तीनों का जरूरत पड़ता है तो क्यों पड़ता है। अगर आप सोचिए कि आपका कंट्री इंडिया, आप प्रोडक्शन कुछ कर रहे हो तो ऑब्वियस सी बात है कि आपको एक्सपोर्ट करने की नौबत आएगी। आप जब एक्सपोर्ट करोगे तो आपकी जो आपके जो करेंसी, आपको जो कंट्री में एक लीगल टेंडर है वह उसी इंटायर बाउंड्री के अंदर काम करेगा। लीगल टेंडर है तो बस उसी बाउंड्री के अंदर, आप अगर उस बाउंड्री से बाहर जाकर ट्रेड कर रहे हो तो ऑब्वियस सी बात है कि वो लीगल टेंडर वहां के लिए नहीं रहेगा। और अभी तक हमारे ग्लोबल, आप देख रहे हो ग्लोबल एनवायरनमेंट में कहीं भी एक ऐसा यूनिवर्सल करेंसी तो नहीं है जो कि हर एक कंट्री के लिए चल रहा हो। मतलब कोई एक हम लोग डोमिनेटेड कंट्री करेंसी को देख लेते हैं जो कि आपका डॉलर है, मतलब हम लोग डॉलर में जनरली डील करते हैं। तो यह जब ट्रेड करना चाहेगी तो ऑब्वियस सी बात है कि दूसरा करेंसी या दूसरा कंट्री सोचेगा कि मुझे एक ऐसा करेंसी में मिल जाए जो कि इजीली कन्वर्ट हो सकता है, तो वह चाहेगा डॉलर में कन्वर्ट करने के लिए। बस इसी ट्रांजैक्शन या इसी आप बोल सकते हो ट्रेड के लिए हम लोगों को ये तीनों अकाउंट का जरूरत पड़ता है। ठीक है, एक रफ भाषा, एक रफ आइडिया मैंने दे दिया तीनों का जरूरत कहाँ पड़ता है, राइट। I hope so कि आप लोगों को क्लियर होगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या बोला जा रहा है कि how many basic saving bank deposit account B S B D A can be opened by an individual. कितना ऐसा ओपन किया जा सकता है? तो बस एक। ये आर बी आई का कहना है कि आप बस एक B S B D A account open कर सकते हो, राइट। अब देखिए कोई भी एक इंडिविजुअल, ये आर बी आई का स्टेटमेंट बहुत अच्छा और बहुत क्लियर है कि कोई भी एक individual is eligible to have only one basic saving bank deposit account in one bank. ठीक है, नेक्स्ट देखिए what are the other deposit account can be opened by an individual in where one hold the basic saving bank deposit account. अगर कोई एक basic B S B D A account खोला हुआ है किसी एक बैंक ब्रांच में, तो वह और कितने तरह के डिपॉजिट अकाउंट खोल सकता है? तो पहला आपका फिक्स्ड डिपॉजिट हो गया और दूसरा आपका रेकरिंग डिपॉजिट हो गया। तो ये दो अकाउंट है जो कि वो खोल सकता है, लेकिन दूसरा B S B D A account नहीं खोल सकता है। तो मतलब आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा, ए और बी दोनों, मतलब दोनों फिक्स्ड और रेकरिंग दोनों ही खोल सकते हैं। ठीक है, Maximum balance in the B S B D A small account should not exceed dash rupees at any time. तो आपका फिफ्टी थाउजेंड रुपीज से ज्यादा एक्सीड नहीं होता होना चाहिए किसी एक पर्टिकुलर टाइम पे, राइट। ये आर बी आई का कहना है कि आप मैक्सिमम क्या फिफ्टी थाउजेंड रख सकते हैं, उससे ज्यादा नहीं। एक और छोटी सी बात हो जाती है, आपने क्या देखा कि B S B D A small account, अभी तक आपने क्या देखा B S B D A account, लेकिन एक स्मॉल अकाउंट एडिशन हो गया। क्या है आखिर ये B S B D A? आपका बोल रहा है कि अगर आप बेसिक या सिंप्लीफाइड के वाई सी नॉर्म को फॉलो करते हैं और अकाउंट खोलते हैं तो उसे एक स्मॉल अकाउंट में भी कंसीडर किया जाता है। तो it's nothing but आपका पूरा का पूरा के वाई सी नॉर्म फुलफिल होना चाहिए, तो आपका वह अकाउंट एक सिंपली आप एक स्मॉल अकाउंट में भी कंसीडर किया जाता है, राइट।
Clear है? चलिए आगे बढ़ते हैं। The total of the debit by way of the cash withdrawal and the transfer will not exceed ten thousand rupees in dash in one month. एक महीने में आपका जो कैश विड्रॉल हो रहा है, ठीक है, वो आपका टेन थाउजेंड से ज्यादा एक्सीड नहीं करना चाहिए। ये भी आपका आरबीआई का स्टेटमेंट है। The total of the debit by the way of cash withdrawal and the transfer will not exceed ten thousand rupees in a month. Clear? B S B D A small account are valid for a period of dash months. तो ये आपका ट्वेल्व मंथ्स के लिए वैलिड होता है और अगले आपको फिर से अगर बारह महीने के लिए इसको वैलिड करना है तो पूरा का पूरा एक के वाई सी नॉर्म है, उसको आपको फुलफिल करना होगा, तो अनदर ट्वेल्व मंथ्स के लिए आपका यह एक्सटेंड कर दिया जाता है। ठीक है, आगे देखिए कि सेबी is and dash, क्या कॉन्स्टिट्यूशनल, एडवाइजरी या नॉन स्टेट्यूटरी या फिर स्टेट्यूटरी बॉडी है। तो आपका सेबी एक स्टेट्यूटरी बॉडी है, राइट। आप देखिए सेबी जो है पहला नाइनटीन नाइंटी एट में एक नॉन स्टेट्यूटरी बॉडी था, लेकिन बाद में नाइनटीन नाइंटी टू में एक फुल्ली स्टेट्यूटरी बॉडी बन गया, राइट। तो आपका सेबी क्या है? Statutory body. Which of the following policies is known as the annual policy statement? Credit and monetary policy of R B I. इसको बिल्कुल रट लीजिएगा, राइट, बहुत जगह आपको ये क्वेश्चन देखने के लिए मिलता है। Which of the following is the regulator of the credit rating agencies in India? I think so सभी के लिए पता होना चाहिए, SEBI. Security Appellate Tribunal is and dash established under the provision of the section fifteen K of the Security and Exchange Board of India Act nineteen ninety-two. यहाँ पर देखिए टोटल थ्री या फोर क्वेश्चन बन रहा है आपका। और देखिए Securities Appellate Tribunal is a is a statutory body, ठीक है, एक स्टेट्यूटरी बॉडी है, एस्टेब्लिश्ड हुआ था under the provision of the section fifteen K. ये आपका पहला क्वेश्चन बन रहा है, सेक्शन कितना है फिफ्टीन के। दूसरा क्या बना, एक स्टेट्यूटरी बॉडी है, ठीक है। तीसरा of the Security and Exchange Board of India Act nineteen ninety two, कितने कौन से एक्ट के अंदर? Security and the Exchange Board of India Act nineteen ninety two. सही आंसर आपका क्या निकला? स्टेट्यूटरी बॉडी, ठीक है। अब देखिए क्या होता है मेन इसका, आप बोल सकते हो ऑब्जेक्टिव क्या है, to hear and dispose the appeals against the order passed by the Security and Exchange Board of India. Clear है? नेक्स्ट देखिए, which of the following is a function of the SEBI. SEBI का इसमें फंक्शन क्या है? Approved by law of stock exchange, ये आपका होता है function. Inspect the books of account of the financial intermediaries, ये भी होता है। To require the stock exchange to amend their by and laws, ये भी होता है, right. Compel the certain companies to list their share in one or more stock exchange, ये भी होता है। मतलब आपके आपने क्या देखा कि सभी का सभी आपका सेबी का फंक्शन है। All of the above is the right answer.
The Monetary Authority of India, Reserve Bank of India is bound to maintain a reserve against the notes issued whatever may be the amount. And this system is called as the minimum reverse system. या फिर क्या है आपका मिनिमम रिवर्स सिस्टम। तो ये देखिए आपका मिनिमम रिवर्स सिस्टम के अंदर होता क्या है कि हम लोगों को दो सौ करोड़ का आर बी आई के ऊपर रहता है कि आप दो सौ करोड़ में एक सौ पंद्रह करोड़ का आपको गोल्ड रखना है, रेस्ट आपका पचासी करोड़ जो है वह आप कैश के रूप में रख सकते हो। और तभी आप क्या करोगे कि जो आपका नोट है वह बना सकते हो या इशू कर सकते हो, राइट। तो ये आपका मिनिमम रिजर्व सिस्टम है और मिनिमम रिजर्व सिस्टम के अंदर आपको यही क्वेश्चन पूछा जाता है। क्वेश्चन यहाँ पर से ऐसा राइज होगा, जो पहला क्वेश्चन ये बना। दूसरा आपका होता है कि टोटल आपका जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व होता है वो कितना है, दो सौ करोड़, जिसमें एक सौ पंद्रह करोड़ आपका should be gold and rest of the eighty five should be cash, ठीक है। Minimum reserve system refers to the reserves kept by the Central Bank of India, मतलब R B I, against its currency liability. Clear है? जो छोटा क्वेश्चन एक सौ पंद्रह करोड़ का पचासी का ये आपका जो बनेगा ये मैंने बता दिया। नेक्स्ट देखिए आपका क्या बोला गया कि which of the following service is not provided by the post office in India. कौन सा ऐसा सर्विस है? सेविंग बैंक स्कीम हाँ है, retail of the retailing of the mutual fund बिल्कुल है, sale of the stamp paper बिल्कुल है, issuance of the demand draft ये नहीं है, लाइफ इंश्योरेंस कवर ये भी है। मतलब आपका क्या हो गया कि कौन सा सर्विस नहीं प्रोवाइड कर रही है, तो issuance of the demand draft. Next देखिए, the section four of the negotiable instrument act eighteen eighty one deals with the cheque के साथ, हाँ, बिल ऑफ the exchange बिल्कुल हाँ, प्रोमिसरी नोट बिल्कुल हाँ, ऑल ऑफ the above आपका मतलब सही आंसर हो जाएगा। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन दो तीन तरीके से आपका बनेगा कि नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट के बारे में आपको पूछा जाएगा तो अठारह सौ इक्यावन, या आपको बहुत सारे दे दिया जाएगा तो अठारह सौ इक्यावन आपको दिमाग में रखना है। दूसरा आपके पास जो क्वेश्चन मैंने ये दे रखा है, ठीक है, तो दो क्वेश्चन यहां से अराइज हो सकता है। देखिए नेक्स्ट देखते हैं, small finance bank are a type of dash bank in our country. Small finance bank है वो किस टाइप का बैंक होता है हम लोगों के कंट्री में? ये आपका क्या है, नीचे बैंक। ये देखिए क्या होता है कि स्मॉल सेगमेंट ऑफ पॉपुलेशन को ये अपलिफ्टमेंट का काम करता है, मीन टू कैटर और टू सर्व, इसका मेन फोकस होता है। ये देखिए जैसे अगर एग्जाम्पल में आप देखें तो गोल्फ सेविंग बैंक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है, which sponsor the golf tournament and offer up to dollar of ten thousand for the G P G A member, right? तो ये आपका क्या है, स्मॉल फाइनेंस बैंक का काम होता है। किसके रिस्पेक्ट में आपने देखा कि नीचे बैंक, राइट, तो ये आपका नीचे बैंक है। नेक्स्ट देखिए, minimum paid up capital of the small finance bank is dash.
Minimum paid up capital आप देखें स्मॉल फाइनेंस बैंक का तो वो हंड्रेड करोड़ है, ठीक है, हंड्रेड करोड़ आपका मिनिमम पेड अप कैपिटल होता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत बार ऐसा क्वेश्चन आपका पूछा जाता है, राइट। नेक्स्ट देखिए, an external advisory committee headed by dash and evaluated the licence application for the small finance bank. ये आपका क्या है? उषा थोराट। उषा थोराट ये आपका क्या है, इस कमेटी के मेन मेंबर हैं और इन्हीं के द्वारा ये हेडेड है। और इनका मेन क्या है? Licence application for the small finance bank, ठीक है। Currency swap is an instrument to manage dash. Currency swap एक खुद में बहुत ही बड़ा कॉम्प्लिकेटेड टर्म है, लेकिन बस आप यहां से समझ लें स्वैप क्या होता है। Swap is nothing but exchange, right. Currency exchange, बस आप टर्म समझ लीजिए। करेंसी एक्सचेंज की नौबत कब आती है? जब आप कुछ प्रोडक्ट खरीदे उसके बदले आप कुछ उससे चुका रहे हो पैसे, that is known as the currency exchange. But exchange आप ये समझो एक्सचेंज वर्ड से, राइट। करेंसी स्वैप एक टर्म है जिसपे मैं आपको बाद में विशेष कर इसे बताऊंगा अच्छे से। अब देखिए करेंसी स्वैप की जरूरत कब पड़ती है? Cash flow in the different countries, तो इस टर्म में हम लोगों को करेंसी स्वैप का जरूरत पड़ता है। नेक्स्ट देखिए, Dash percentage of the foreign share holding will be allowed in the small finance bank as per the rules for the F D I in the private bank in India. ये आपका चौहत्तर परसेंट है, right, seventy four percent is the correct answer. तो ये था आज का हम लोगों का बीस बेस्ट एम सी क्यू, क्योंकि बीएसपीडीए इसमें बहुत इंक्लूड था, सेबी से रिलेटेड क्वेश्चन था, आर बी आई का आपका बहुत अच्छा क्वेश्चन था यह, और ये ऐसे ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, राइट my dear friends. अगर आप लोगों को यहां से बेनिफिट मिल रहा है तो प्लीज लाइक कीजिएगा और शेयर जितना हो सकता है अधिक कीजिए, और हम सब फिर मिलते हैं बहुत ही अच्छे क्वेश्चन के साथ। लेकिन आप लोगों का कहना क्या है, क्या मैं इसको कंटिन्यू करूं या फिर नहीं करूं, तो ये आप लोगों के ऊपर डिपेंड है। मुझे आप लोगों का इसके अकॉर्डिंग फीडबैक चाहिए। अगर आप नए हैं तो बिल्कुल सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल दबा लीजिएगा, राइट।